नमस्कार दोस्तों, 26 अक्टूबर 2023 के एडिटोरियल और करंट अफेयर्स एनालिसिस में आपका स्वागत है। चार इंपॉर्टेंट एडिटोरियल के आर्टिकल हैं और सात से इंपॉर्टेंट सात से आठ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के आर्टिकल हैं। लेक्चर की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। टेलीग्राम में सर्च मारिए Harshit Dwivedi वीडियोस या Harshit Dwivedi Education, आपको साठ हज़ार सब्सक्राइबर्स के लगभग वाला टेलीग्राम ग्रुप मिलेगा, उसको ज्वाइन कर लीजिए। और एक दो फर्जी ग्रुप बने हुए हैं छोटे मोटे आठ सौ हज़ार सब्सक्राइबर वाले, वो मत ज्वाइन करिएगा, वो फर्जी है, उसमें कुछ उल्टी सीधी बिटकॉइन की मार्केटिंग होती रहती है। उसके साथ साथ दोस्तों दो नई वीडियोस मैंने आपके लिए अवेलेबल करवाई हैं। एक तो यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी को लेके, जहां पे बिस्मार्क के रोल को, उसकी ब्लड एंड आयरन पॉलिसी को डिटेल में डिस्कस करेंगे, कैसे जर्मनी का यूनिफिकेशन होता है 1815 की वियना कांग्रेस के बाद। और इसी के पैरेलल इटली का यूनिफिकेशन भी चल रहा था, इसको भी हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। तीन इंपॉर्टेंट लोगों के रोल, एक तो कैवर का रोल, मजीनी का रोल, गैरीबाल्डी का रोल, इस सबको डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो यूनिफिकेशन ऑफ इटली और यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी, ये दो one of the most important topics है वर्ल्ड हिस्ट्री के, जो कि ऑलरेडी मेंटरशिप कोर्स में अपलोड हो गए हैं, आप देख सकते हैं। तो चलिए एडिटोरियल्स पर आ जाते हैं दोस्तों। पहला editorial, India must understand Bhutan's reasoning in Thimphu's talk with China. तो देखिए क्या है, रिसेंटली भूटान के फॉरेन मिनिस्टर टांडी डोरजी चाइना गए, ठीक है ना। अब ये विजिट इनकी बहुत इंपॉर्टेंट थी। भूटान और चाइना एक दूसरे के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस नहीं स्थापित करके रखते हैं। तो बेसिकली आप कह सकते हो कि ये पहली भूटान फॉरेन मिनिस्टर की विजिट थी चाइना के अंदर। अब यहाँ पे मेन पर्पस ये कि एक तो बाउंड्री टॉक्स को रिजॉल्व किया जाए, और जैसे ही बाउंड्री टॉक्स रिजॉल्व हो जाएंगी वैसे ऑब्वियस सी बात है जो डिप्लोमेटिक रिश्ते हैं भूटान और चाइना के बीच में वो भी यहाँ पे सेटअप हो जाएंगे। तो बहुत से लोग बोल रहे हैं कि इंडिया के लिए टेंशन की बात है। ऑथर यहाँ पे ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि इसको टेंशन की बात ना समझ के फॉरवर्ड लुकिंग देखा जाए, क्योंकि कभी ना कभी तो देखिए चाइना और भूटान के जो रिश्ते हैं वो नॉर्मलाइज यहाँ पे होंगे। तो बेसिकली मिस्टर टांडी डोरजी के साथ बात करते हुए चाइना के फॉरेन मिनिस्टर वांग यी साहब ने बोला है कि दोनों कंट्रीज जल्दी ही डिप्लोमेटिक रिलेशंस को सेटअप करेंगी, बाउंड्री निगोशिएशंस को कंक्लूड करेंगी। हालांकि at the same point of time Bhutan की सरकार इंडिया के साथ भी टच बना के रखी हुई है और इंडिया को इस बात को लेकर कन्विंस किया जा रहा है कि हाँ भाई ओवरऑल भूटान यहाँ पे कोई भी ऐसी डील नहीं करेगा जो कि इंडिया के इंटरेस्ट के प्रिजुडिशियल होगा, अगेंस्ट होगा। समझ गए भाई। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे हो सकता है कि दोनों कंट्रीज एक three step road map plan को रिलीज करें बाउंड्री डिलीनेशन को लेके और डीमार्केशन को लेके। वैसे देखा जाए तो भूटान इंडिया के ऊपर काफी हद तक डिपेंडेंट है, एक लैंडलॉक कंट्री और लैंडलॉक कंट्री नेबरिंग कंट्रीज के ऊपर बहुत हद तक डिपेंडेंट रहती है। तो नो डाउट अगर भूटान यहाँ पे ऑफिशियल डिप्लोमेटिक रिलेशंस चाइना से स्थापित कर भी लेता है तो वो ग्रेजुअल होगा, इमीडिएट नहीं होगा। और अगर यहाँ पे स्वैप होता भी है टेरिटरीज का, बीजिंग और थिम्पू यानी कि भूटान और आपका चाइना के बीच में, तो उस केस में भी ओवरऑल जो डोकाला प्लेट्यू की रिज लाइन है, जो कि ऑब्वियस सी बात है इंडिया के चिकन नेक कॉरिडोर को थ्रेटन कर सकती है, वहाँ पे चाइनीज फोर्सेस का ऑक्यूपेशन या डिप्लॉयमेंट भूटान जरूर रिजेक्ट करेगा, उसको ऊपर भूटान कभी भी परमिशन नहीं देगा। इस बात की एश्योरेंस बैक एंड चैनल से भूटान की तरफ से इंडिया को मिली है। 2017 में जब ओवरऑल स्टैंड ऑफ हुआ था, तब चाइना के अगेंस्ट डोकाला प्लेट्यू में भारतीय फोर्सेस जाके खड़ी हो गई थी। तो बेसिकली ऑथर यहाँ पे यही कहने की कोशिश कर रहा है कि भाई ओवरऑल इंडिया को इस पर्टिकुलर इवेंट को पॉजिटिवली देखना चाहिए, इस तरीके से नहीं देखना चाहिए कि भूटान चाइना से अलग ही रहे, इंडिया के साथ बना के रखे। कभी ना कभी भूटान चाइना के रिलेशंस अच्छे होंगे, तो बेटर है कि अभी हो रहे हैं। ओवरऑल एक कंस्ट्रक्टिव इंगेजमेंट जरूरी है भूटान के डेवलपमेंट के लिए चाइना के साथ, और उसके साथ साथ भूटान के रिश्ते इंडिया से भी खराब नहीं होंगे। फिर अगला, balancing act, a change in the offing in Poland but challenges remain. Poland की जो right wing law and justice party है वो 2015 से ताकत में है, ठीक ना भाई। अब रिसेंटली अगर आप देखो तो अक्टूबर 15 के पार्लियामेंट्री इलेक्शंस में इसको मेजॉरिटी नहीं मिली। आप कह सकते हो 1989 के बाद से किसी पर्टिकुलर इलेक्शन में वोटर्स ने एक्चुअली में अपनी ताकत दिखाई है, तो वो अभी दिखाई है 2023 में जब अक्टूबर मिड में यहाँ पे इलेक्शंस हुए। तो right wing law and justice party जो कि 2015 सरकार बना के बैठी है, वो इस बार मेजॉरिटी नहीं पा पाई है। मेजॉरिटी किसको मिली है? तो बेसिकली डोनाल्ड टस्क की लीडरशिप के अंदर जो सेंट्रिस्ट अपोजिशन का सिविक कोalition है, इसको यहाँ पे लीडरशिप मिली है। ये सिविक कोalition ने इस बेसिस पे इलेक्शन लड़ा कि भाई ये जो आपकी ये लॉ एंड जस्टिस पार्टी है ये अपना राज चलाना चाहती है, पोलैंड को एक ऑटोक्रेसी बनाना चाहती है, पोलैंड एक डेमोक्रेटिक कंट्री होकर भी यूरोपियन यूनियन के साथ ऑफन क्लैश करता रहता है। पोलैंड की प्रेजेंट सरकार लिबरल डेमोक्रेसी को स्क्वीज कर रही है, फ्री प्रेस को स्टिफल कर रही है, गे राइट्स को अंडरमाइन कर रही है, जुडिशरी जैसे इंस्टीट्यूशंस के ऊपर कंट्रोल कर रही है। तो ये तो भाई हम डेमोक्रेसी से दूर जा रहे हैं, तो हमें जितना हम डेमोक्रेसी को मेंटेन करेंगे, ऐसा सिविक कोalition ने बोला और पोलैंड ने उनको वोट दिया और लॉ एंड जस्टिस पार्टी को मेजोरिटी भी मिली नहीं। वैसे देखा जाए दोस्तों तो ये जो लॉ एंड जस्टिस पार्टी है जिसका पोलैंड के अंदर एक्रोनिम है पीआईएस पार्टी, इस पर्टिकुलर पीआईएस पार्टी की आप बात करो तो अभी भी ये सबसे बड़ी पार्टी है वोटिंग रिजल्ट्स के हिसाब से। 35.38% वोट इनको मिले हैं, 200 सीटें इनको मिली हैं। लोअर हाउस ऑफ पार्लियामेंट में टोटल 400 सीटें हैं, तो ऑब्वियसली बात है पीआईएस को मेजॉरिटी नहीं मिली है। जो सिविक कोalition है इसको 30.7% वोट मिले, लेकिन जब ये सिविक कोalition बाकी कोalition पार्टनर्स का जुड़ जाता है थर्ड वे के साथ, लेफ्ट पार्टी के साथ, तब इनके पास 248 लेजिस्लेटर का सपोर्ट आ जाता है। तो 460 की लोअर हाउस में से 248 मतलब आपने मेजॉरिटी यहाँ पे बना ली। तो टेक्निकली पीआईएस की गवर्नमेंट को हटा के मेजॉरिटी बनाने की अब आप कह लो अपॉर्चुनिटी है सिविक कोalition के पास। लेकिन लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम थोड़ी देर में आपको बताता हूँ। सिविक कोalition के जो हेड मिस्टर डोनाल्ड टस्क, उन्होंने बोला है कि हम यूए के साथ, ईयू के साथ, मतलब यूरोपियन यूनियन के साथ रिश्ते अच्छे करेंगे, डेमोक्रेसी को स्ट्रांग करेंगे, इंस्टीट्यूशंस को स्ट्रांग करेंगे, जो अबॉर्शन पे बैन लगा दिया गया उसको हटा देंगे, गे राइट्स को रिस्टोर करेंगे। यूक्रेन के रिस्पेक्ट में जो पोलैंड की फॉरेन पॉलिसी है वो यहाँ पे कांस्टेंट रहने वाली है, जो पहले पीआईएस पार्टी कर रही थी वही यहाँ पे सिविक कोalition भी करेगा। वॉर्सो और कीव के बीच में थोड़े बहुत झगड़े वगैरह हुए हैं, लेकिन मिस्टर टस्क जो कि फॉर्मर ईयू के ब्यूरोक्रेट हैं वो देख रहे हैं कि ऑलरेडी ईयू और नाटो सपोर्ट कर रहे हैं यहाँ पे यूक्रेन को, तो बेसिकली पोलैंड भी यहाँ पे यूक्रेन को लगातार सपोर्ट करता रहेगा। पोलैंड के अंदर ये जो सिविक कोalition है ये क्या सरकार बना पाएगा, इस बात में थोड़े इश्यूज आ सकते हैं, क्योंकि सरकार बनाने में यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रोल है पोलैंड के प्रेसिडेंट का, जिनका नाम है एंड्रेस डूडा। प्रॉब्लम ये है Andrzej Duda PIS law and justice party के, ये लॉ एंड जस्टिस पार्टी 2015 से ताकत में, अब पार्टी तो यहाँ पे मेजॉरिटी नहीं जीत पाई है, बट उनका प्रेसिडेंट जरूर बैठा हुआ है और ये प्रेसिडेंट डोनाल्ड टस्क के लिए मुश्किल करेगा सरकार बनाना। तो टेक्निकली बात यह है कि साफ-साफ दिख रहा है कि सिविक कोalition बाकी कोalition के साथ मिलकर सरकार बना सकता है, बट हो सकता है एंड्रेस डूडा यहाँ पे गेम खेल जाए। एंड्रेस डूडा ये बोले कि पीआईएस चूंकि सबसे बड़ी पार्टी है तो हम पीआईएस को बुला रहे हैं कि आप सरकार बनाओ, और पीआईएस हो सकता है कि हॉर्स ट्रेडिंग करना शुरू करे, लेजिस्लेचर्स के जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट वगैरह हैं उनकी खरीद फरोख्त करना शुरू कर दे। तो ये सब दोस्तों केवल इंडिया में नहीं होता, पूरी दुनिया में होता है। ठीक है भाई, तो ये सब चीजें मान लो कल की डेट में डोनाल्ड टस्क ने सरकार बना भी ली, तो ओवरऑल जब भी वो नियम कानून पास कराएगा पार्लियामेंट के अंदर तो उसके ऊपर एंड्रेस डूडा का अप्रूवल लगेगा। तो एंड्रेस डूडा एक लेजिस्लेटिव वीटो मान के क्रिटिकल रिफॉर्म्स को रोक सकते हैं। तो कुल मिला के डोनाल्ड टस्क के लिए टास्क आसान होगा नहीं। सिविक कोalition को 100% मेजॉरिटी नहीं मिली है, तो कोalition के अंदर वैसे भी सबकी बातें सुननी पड़ती हैं, उसके ऊपर से जो अपोजिशन पीआईएस पार्टी है उसका प्रेसिडेंट एंड्रेस डूडा प्रेसिडेंट बन के बैठा हुआ है, जो कि तुम्हारे लेजिस्लेटिव रिफॉर्म्स को रोक सकता है। तो एक टफ टास्क होगा यहाँ पे सिविक कोalition के डोनाल्ड टस्क के सामने। अगला आर्टिकल है unhealthy urban India must get into street fight mode. क्या बोला जा रहा है, इंडिया की अर्बन आबादी 2035 में होगी 675 मिलियन, सड़सठ सड़सठ पॉइंट पांच करोड़, ये सेकंड हाईएस्ट है दुनिया में। अब अगर आप देखो तो वाइड स्प्रेड रिकॉग्निशन इंडिया में सिटीज को दिया गया है। साफ साफ दोस्तों ये है, सिटी इंडिया की सुपर पावर वाला जो स्टेटस है ना, इकोनॉमिक सुपर पावर वाला, इसको मेंटेन करता है। तो भले ही इन सिटीज में हुए डेवलपमेंट के चलते हमारी इकोनॉमी एक सुपर पावर बन रही है, इकोनॉमिक सुपर हाउस बन रही है, लेकिन उसके साथ साथ हेल्थ, इन्वायरमेंटल और इक्वलिटी की जो टारगेट्स हैं सिटीज में ये पूरे नहीं हो पा रहे हैं। इंडिया के जो अर्बन इनहेबिटेंट्स हैं वो बहुत प्रकार के हेल्थ रिस्क से गुजरते हैं। एयर नॉइस पॉल्यूशन ज़्यादा है, ग्रीनरी कम है, साइड वॉक्स का एक्सेस कम है, पार्क्स कम है, जिसके चलते आर्केइक मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट हम नहीं इस्तेमाल कर पाते। आप यूरोप के किसी शहर में जाओ, ओवरऑल रोड के बगल से साइडवेज होंगे और उस साइडवेज में बहुत सारे लोग आपको साइकिल चलाते दिख जाएंगे। कई लोग तो ओवरऑल ऐसे शहरों में साइकिल चला के ऑफिस जाते हैं। आराम से आप 4 से 5 किलोमीटर एक तरफ साइकिलिंग कर सकते हो। लेकिन इंडिया के अंदर क्या रोड के बगल में ऐसे साइडवेज बनाए गए हैं जहां पे आप साइकिल चला के चले जाओ? जवाब है नहीं दोस्तों।
ठीक है, तो उसके साथ साथ अगर आप देखो तो जो मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है इंडिया के शहर में बहुत आर्केक है, तो जो बस चलती हैं वो बहुत ज़्यादा एयर पॉल्यूशन करती हैं, ठीक है ना, डेंसली पॉपुलेटेड है। ओवरऑल इन शहरों में जो खाना मिलता है वो बहुत हद तक अनहेल्दी हो चुका है। टॉक्सिक केमिकल्स और हैवी मेटल्स का जो पॉल्यूशन है हमारे इकोसिस्टम में बहुत हद तक बढ़ रहा है। इन सब चीज़ों के चलते हेल्थ रिस्क ओवरऑल बढ़ जा रहे हैं। जो हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं और डायबिटीज रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, ब्लड प्रेशर, स्ट्रोक से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, ये बढ़ रही हैं। इनको आप कार्डियो मेटाबॉलिक डिजीज ही बोल सकते हो। तो कार्डियो मेटाबॉलिक डिजीज हमारे शहरों में बन रहे हैं, चूंकि लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटी भी है। तो बेसिकली ओवरऑल इन सब चीज़ों को रोकने के लिए सबसे बेस्ट, मतलब कार्डियो मेटाबॉलिक डिजीज को रोकने के लिए सबसे बेस्ट तरीका क्या है कि भैया फिजिकल एक्सरसाइज करो। आप फिजिकल एक्सरसाइज करने के लिए ओवरऑल बेटर ये रहेगा कि आर्केक मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट को डेवलप किया जाए, जो कि यूरोपियन शहरों में है। इनफैक्ट कभी आप यूरोप के किसी भी शहर में जाओ दोस्तों, फॉर एग्जाम्पल, और यूरोप ही क्यों, इंग्लैंड, यूएस वगैरह हो गया, टर्की तक में इनफैक्ट अगर आपको रोड के साइडवेज में इस प्रकार के वॉकवेज मिल जाएंगे जहां पे आप पैदल चल के या साइकिल चला के आप ऑफिस जा सकते हो। तो इससे क्या होगा कि आपके डेली मर्रा के तौर तरीकों में फिजिकल एक्टिविटी जुड़ जाएगी, और ये physical activity is the most effective fighter of cardio metabolic disease, it is the most effective deterrent. तो ऐसे डाइवर्स और मल्टी स्केल्ड सोशल इन्वायरमेंटल और इंफ्रास्ट्रक्चर रिस्क फैक्टर्स जो कि कार्डियो मेटाबॉलिक रिस्क को बढ़ाते हैं शहरों के अंदर, इनको बदलने की जरूरत है। लोकल इन्वायरमेंट और प्रोविजनल सिस्टम्स को बदलने की जरूरत है। कुछ इस प्रकार से सिस्टम्स लेके आई कि आपके इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर ही पब्लिक हेल्थ को तवज्जो दी जाए। आपका खाना, energy, mobility, transportation, housing, green infrastructure, waste और वाटर मैनेजमेंट सब ह्यूमन हेल्थ, वेलबींग और इक्विटी की तरफ फोकस्ड हो। जब आप इनको इस तरीके से बनाओगे तो डेफिनेटली अर्बन हेल्थ हमारी प्लानिंग का और ओवरऑल हमारी प्रोविजनिंग का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट बन जाएगा। अगर आप डिसफंक्शनल प्रोविजनिंग की बात करें तो ये बोला जा रहा है कि दुनिया में जो वाटर और ग्लोबल CO2 emissions हैं, डिसफंक्शनल प्रोविजन मतलब प्रॉपर तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन और एफिशिएंट यूटिलाइजेशन के चलते 90% ये वेस्ट होते हैं, जिसके चलते 19 मिलियन प्रीमेच्योर डेथ्स होती हैं करोड़ नब्बे लाख। तो जो सोशियो स्पैटियल पॉलिटिकल डिजाइन है ना अर्बन प्रोविजनिंग का, वो कुछ इस प्रकार का होना चाहिए कि हम अपने कॉलोनियल पास्ट को फॉरगेट करके आज की डेट में शहरों में ओवरऑल सोशल इनइक्वालिटीज को दूर कर पाएं। और इसके लिए कहीं ना कहीं सोशल चेंजेस के साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर में भी चेंजेस की जरूरत है। हेल्थ रिस्क की डिस्पैरिटीज को देखते हुए इंडियन सिटीज को फ्यूचर में ओवरऑल हेल्थ और वेलबींग के इंप्रूव करने के ऑब्जेक्टिव से भी बनाया जाना चाहिए, ना कि सिर्फ आप डेवलपमेंट और जीडीपी को ही अपने दिमाग में लेके चलो, तभी हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स अचीव कर पाएंगे। तो इन्वेस्टमेंट जैसे कि क्लीन एनर्जी, इलेक्ट्रिकल मोबिलिटी, ये इंडिया के अंदर हो रहे हैं, बट बहुत धीमी स्पीड पे हो रहे हैं। ये particular initiatives once in a life time opportunity है कि इंडिया के अंदर आप हेल्थ पैरामीटर्स को इंप्रूव कर सको।
और इनको आप इंडिया के क्लाइमेट और इक्विटी गोल्स के साथ भी जोड़ सकते हो। तब जाके आपकी जो डेवलपमेंट है ना, वो होलिस्टिक होगी, इको सेंसिटिव होगी, सस्टेनेबल होगी, लॉन्ग टर्म में सस्टेनेबल होगी। ठीक है, ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। और ओवरऑल जो भी हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर सिस्टम्स है ना, इसमें छोटे छोटे चेंजेस भी कैटालिटिक चेंज लेके आ सकते हैं हेल्थ और प्रोडक्टिविटी के ऊपर। जैसे फॉर एग्जांपल सेफ वॉकिंग के लिए जगह बनाना, बाइकिंग लेन्स बनाना, पेवमेंट्स नो कार जोन बनाना, ये फिजिकल एक्टिविटी बढ़ा देंगे लोगों के अंदर। लोग जो सेडेंटरी लाइफस्टाइल जी रहे हैं कि कैबों में आ गए, बसों में आ गए, वापस चल रहे नहीं है, वो सेडेंटरी लाइफस्टाइल कम होगी। कहीं ना कहीं लोगों की जिंदगी जीने के तरीके में ही यहाँ पे फिजिकल एक्टिविटी आएगी। उसके साथ साथ पुअर डाइट्स को मिटिगेट करना है, लोगों को एक ऐसी डाइट देनी है जहाँ पे ओवरऑल कैलोरीज बैलेंस्ड अमाउंट में हो, फैट्स बैलेंस्ड अमाउंट में कंज्यूम किए जाएं, खाने पीने के समय पे इंसान इस बात को लेके सजग हो, कोई अवेयर हो कि वो जो खा रहा है वो कितना हेल्दी है, कितना नहीं हेल्दी है। वेट लॉस को प्रमोट किया जाए, डायबिटीज के रिस्क को प्रमोट किया जाए, इससे हम लोग बहुत हद तक हार्ट के डिजीज से बच सकते हैं। और इसके लिए आप वॉकिंग और बाइकिंग को अगर इंडियन रोड्स पे प्रमोट करते हो, उसको हैजार्डस बनाने से रोकते हो, तब जाके कहीं ओवरऑल लॉन्ग टर्म में आप इस बात को मेंटेन कर पाओ। देखिए, ह्यूमन इंपैक्ट स्टडीज ये बताती हैं कि अगर आप मोबिलिटी बढ़ाते हो और एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन लेके आते हो तो हो सकता है जितनी तेजी से आप अभी इकोनॉमिक ग्रोथ कर रहे हो वो नहीं होगी, लेकिन पब्लिक हेल्थ वाला सेंटिमेंट यहाँ पे जरूर इंक्लूड हो जाएगा और लॉन्ग टर्म में इकोनॉमिक ग्रोथ को ड्राइव करने के लिए ये पब्लिक हेल्थ वाला सेंटिमेंट भी उतना इंपॉर्टेंट है। आज की डेट में ओवरऑल जब भी हम हेल्थ की बात करते हैं और उसको इंफ्रास्ट्रक्चर या सरकार की प्रोविजनिंग के साथ जोड़ते हैं तो हम लोग ज्यादातर एयर पॉल्यूशन तक आके रुक जाते हैं कि हाँ भाई एयर पॉल्यूशन बहुत ज्यादा है, उसकी वजह से हेल्थ कंसर्न्स है। लेकिन सिर्फ एयर पॉल्यूशन वाला फैक्टर नहीं देखना है, हमको टोटल होलिस्टिक फैक्टर देखना है। एक एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क को प्रमोट करना है जिसके बेसिस पे हम एक क्लीन एनर्जी पॉलिसी को प्रमोट कर सकें, ओवरऑल एक एक्टिव लाइफ को प्रमोट कर सकें, सेडेंटरी लाइफ को डिस्करेज कर सकें, हेल्थ पैरामीटर्स पे इससे फोकस होगा। उसके साथ साथ ओवरऑल सरकारी पॉलिसीज को फ्रेश फ्रूट्स और वेजिटेबल डाइट्स को प्रमोट करना चाहिए। जो बेवरेजेस जिसमें एक्सेस सॉल्ट है या शुगर है उनको डिस्करेज करना चाहिए। Type two diabetes, cardiovascular diseases कहीं ना कहीं आपके खाने पे बहुत हद तक डिपेंडेंट होते हैं, तो ऐसी अनहेल्दी डाइट्स के अगेंस्ट अवेयरनेस अगर खुद सरकार फैलाए ओवरऑल बड़े-बड़े कॉर्पोरेट के इंटरेस्ट को छोड़ के, तब डेफिनेटली लोग एक अच्छे खाने पीने का आप कह लो ऑब्जेक्टिव पकड़ेंगे। Unhealthy diets reduce physical activity और शहरों में एयर पॉल्यूशन, ये एक बहुत बड़ा रिस्क है मॉर्बिडिटी और मॉर्टेलिटी रेट को, तो कहीं ना कहीं इसको कम करने के लिए इन तरीकों को अपनाया जा सकता है। फिर अगला, the legality of using white phosphorus. भैया व्हाइट फास्फोरस को इजराइल गाजा पट्टी में लोगों के अगेंस्ट इस्तेमाल कर रहा है।
ह्यूमन राइट्स वॉच नाम के एक ऑर्गेनाइजेशन ने रिसेंटली इसराइल को एक्यूज किया है कि व्हाइट फॉस्फोरस म्यूनिशंस को आपने गाजा पट्टी में इस्तेमाल किया, जिसके चलते वेपन्स मतलब सिविलियंस की जान को खतरा आया। इसराइल ने बोल दिया नहीं, हमने इस्तेमाल नहीं किया। 2008-9 की गाजा की जंग में भी इसराइल पे इल्जाम लगा था, लेकिन उस समय पे भी इजरायली डिफेंस फोर्सेस ने बोला कि हमने भाई व्हाइट फोर्सेस इस्तेमाल नहीं किया फॉस्फोरस। लेकिन बाद में इजरायली फोर्सेस ने बोला कि हाँ भाई हमने 2009 में इस्तेमाल किया था, लेकिन हमने ऐसी जगह पे इस्तेमाल किया जो अनइनहेबिटेबल है, जहां कोई रहता नहीं। लेकिन बाद में ओवरऑल यूनाइटेड नेशंस हेडक्वार्टर्स की बोर्ड ऑफ इंक्वायरी बैठी, इसने बोला कि भाई गाजा पट्टी में जो भी 27 दिसंबर 2008 से 19 जनवरी 2009 के बीच में हुआ है, उनसे यह पता चलता है कि पेलेस्टीन के अंदर, मतलब गाजा पट्टी के अंदर पेलेस्टीनियन रिफ्यूजीज के लिए यूनाइटेड नेशंस का जो आर डब्ल्यू ए ऑफिस है ना, इसके अंदर ही हाईली एक्सप्लोजिव शेल्स आके गिरे थे। तो इसराइल फोर्सेस का ये जो क्लेम था ना कि हम भाई ओवरऑल व्हाइट फॉस्फोरस को इस्तेमाल नहीं कर रहे गाजा पट्टी में, ये क्लेम थोड़ा गड़बड़ था। और ओवरऑल इसराइल फोर्सेस के पास कैपेबिलिटी है कि वो ऐसी जगह पे स्ट्राइक करेंगे जहां पे लोग नहीं रहते, इस पर्टिकुलर क्लेम को भी यहाँ पे क्वेश्चन किया गया। फिर यूएन की fact finding mission on the Gaza conflict गई, उसने गोल्डस्टोन रिपोर्ट दी 2009 की, जिसमें यह बोला गया कि इजरायली डिफेंस फोर्सेस ने सिविलियन एरियाज में व्हाइट फॉस्फोरस इस्तेमाल किया। तो बाद में 2008-9 के बाद इसराइल के ऊपर प्रेशर बढ़ा कि भाई आपने व्हाइट फॉस्फोरस को क्यों इस्तेमाल किया। तो भाई Yoav Haas and others versus chief of staff 2013 में इजराइल मिनिस्ट्री ने एग्री किया कि भाई कुछ स्पेसिफिक कंडीशंस में ही हम व्हाइट फॉस्फोरस को इस्तेमाल करेंगे, बाकी में नहीं करेंगे। किन पर्टिकुलर कंडीशंस में व्हाइट फॉस्फोरस इस्तेमाल होगा, ये ओवरऑल कंडीशंस की list Israel high court of justice को दी गई थी। और हाई कोर्ट ने यह भी रिकमेंड किया था कि जितना हो सके भाई अल्टरनेटिव्स को इस्तेमाल करो, व्हाइट फॉस्फोरस को इस्तेमाल मत करो, इसको आप इस्तेमाल करोगे तो वायलेशन होगा इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ का। लेकिन व्हाइट फॉस्फोरस को अब फिर से इस्तेमाल किया जा रहा है इसराइल के द्वारा। ऑथर का यह बोलना है कि ये सिर्फ मिलिट्री पर्पज ही नहीं, इन्वायरमेंटल डेंजर्स भी पोस्ट करता है। अगर आप व्हाइट फॉस्फोरस की बात करो तो भाई ये करता क्या है, ये डेंस स्मोक स्क्रीन बनाता है, एकदम से व्हाइट रंग की घनी स्मोक बना देगा, तो ओवरऑल विजिबिलिटी हैंडल हो जाएगी। अगर आर्मी को मैनूवर करना है, सोल्जर्स को एक जगह से दूसरी जगह जाना है दुश्मन को देखे बिना, तो वो ओवरऑल इस पर्टिकुलर व्हाइट फॉस्फोरस में जो स्मोक हुई उसके थ्रू जा सकते हैं। ओवरऑल इसको इंसेंडियरी डिवाइसेस के साथ भी मिला के इस्तेमाल किया जा सकता है। अब आप बोलोगे इंसेंडियरी डिवाइसेस क्या होता है दोस्तों, तो एक होता है convention on certain conventional weapons. इस पर्टिकुलर कन्वेंशन के अगर आप प्रोटोकॉल थ्री में जाते हो तो वहां पे article one of the protocol क्या बोलता है कि इंसेंडियरी वेपन वो वेपन या म्यूनिशन है जो कि प्राइमरली इसलिए डिजाइन किया गया है कि वो ऑब्जेक्ट्स को आग लगा सके, इंजरी कॉज कर सके, बर्न कॉज कर सके through the action of flame, heat और कॉम्बिनेशन there of.
ठीक है, तो बेसिकली इंसेंडरी डिवाइस जैसे कि ग्रेनेड हो गया, आर्टिलरी हो गया, ये जहां पे भी फटते हैं वहां पे इंजुरी कॉज करते हैं, बर्निंग कॉज करते हैं, हर्ट कॉज करते हैं। तो बेसिकली इनके साथ अगर आप ओवरऑल व्हाइट फास्फोरस को इस्तेमाल करोगे तो व्हाइट फास्फोरस कहीं ना कहीं डैमेज को एक्सैगरबेट कर सकता है, एग्रवेट कर सकता है। तो व्हाइट फास्फोरस भले ही इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ के अंदर आता है, बट प्रॉब्लम दोस्तों ये है कि ये जो सीसीडब्ल्यूडी कन्वेंशन है, इसका प्रोटोकॉल थ्री का article one clause B sub clause one में एक एक्सेप्शन, एग्जेम्पशन है। एग्जेम्पशन ये बोलता है कि अगर अनइंटेंडेड इंसेंडरी इफेक्ट्स होते हैं और ज्यादातर केस में किसी पर्टिकुलर चीज को इल्यूमिनेशन, ट्रेसर, स्मोक या सिग्नलिंग सिस्टम की तरह इस्तेमाल किया जा रहा है, तब डेफिनेटली वो इंसेंडरी वेपन्स या म्यूनिशन की कैटेगरी में नहीं जाएगा। तो इस बेसिस पे व्हाइट फास्फोरस इंसेंडरी वेपन्स की कैटेगरी में नहीं आया। प्लस व्हाइट फास्फोरस में केमिकल भी है, तो टेक्निकली उसको केमिकल वेपन कन्वेंशन में भी आना चाहिए। केमिकल वेपन कन्वेंशन एक ऐसी ट्रीटी है जो कि कॉम्प्रिहेंसिव वेपन लगाता है केमिकल वेपन्स के ऊपर, लेकिन वो केमिकल वेपन्स में जो केमिकल है वो टॉक्सिक होनी चाहिए। ऐसा बोला जा रहा है कि व्हाइट फास्फोरस में जो केमिकल है वो टॉक्सिक नहीं है, इसलिए ओवरऑल वो केमिकल वेपन कन्वेंशन में भी नहीं आता है। तो आपने व्हाइट फास्फोरस जैसे वेपन को ना केमिकल वेपन कन्वेंशन में डाला है, ना सीसीडब्ल्यू डाला है। आप बोल रहे हो कि ग्रेनेड और आर्टिलरी के साथ इस्तेमाल होगा, तब आप उसको बोलोगे कि हाँ भाई इंसेंडरी कैटेगरी में रेगुलेट करोगे। तो ऐसे यहाँ पे इसराइल और बाकी कंट्रीज को जो जंग करती हैं काफी लीवे मिल जाता है कि वो बड़े ही आराम से व्हाइट फास्फोरस को इस्तेमाल कर लेते हैं, जो कि उनको नहीं करना चाहिए। यहाँ पे हमें सीखना चाहिए advisory opinion on the legality of the threat and use of nuclear weapons से और additional protocol one of the Geneva convention से, जिसमें ओवरऑल एक पर्टिकुलर वेपन के इफेक्ट के बेसिस पे उसकी लीगैलिटी को तय किया जाता है। तो इस प्रकार से हम व्हाइट फास्फोरस को भी सी ये जो सीसीडब्ल्यू कन्वेंशन है और सीडब्ल्यूसी कन्वेंशन है इसके अंदर लेके आ सकते हैं। तो प्रोटोकॉल थ्री ऑफ सीसीडब्ल्यू को चेंज करने की जरूरत है और व्हाइट फास्फोरस को रेगुलेट करने की जरूरत है। इस प्रकार से आर्म फोर्सेस कभी भी व्हाइट फास्फोरस इस्तेमाल कर रही है वो ठीक नहीं है। मेंटरशिप कोर्स के बारे में दोस्तों मैंने अभी शुरू में बताया नहीं, W W W dot Harshit Dwivedi dot com के स्टोर सेक्शन में आपको मेंटरशिप कोर्स मिल जाएगा। मेरी ऐप Harshit Dwivedi Education जो कि एंड्रॉयड और आईफोन आईओएस दोनों में अवेलेबल है, वहां पे भी स्टोर सेक्शन में मेंटरशिप कोर्स मिल जाएगा। अभी कोर्सेज के दाम कम है, लेटेस्ट दाम आप जाके ओवरऑल ऐप में चेक कर सकते हैं, वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं, चाहे तो उस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि latest video unification of Germany और यूनिफिकेशन ऑफ इटली की है जो अपलोड हुई है। ऑलरेडी हंड्रेड्स ऑफ वीडियोस यहाँ पे अपलोड हो चुकी हैं इस कोर्स में, आप चाहें तो उसको जाके देख सकते हैं। करंट अफेयर्स पे आ जाते हैं दोस्तों। पहला article, Israel steps up attack, Gaza denied water fuel. देखिए बेसिकली अब क्या है ना कि जो इंटरनेशनल एड एजेंसीज हैं वो बहुत हद तक ओपनली इसराइल के एक्शंस के अगेंस्ट बोल रही हैं। मैं आपको मैटर समझाता हूं।
जो यूएन यूएन एड एजेंसी है मेन जो गाजा के अंदर काम करती है, जिसको आप यूएनआरडब्ल्यूए बोलते हो, इनका ये बोलना है कि भैया इनको वेडनेसडे के एंड तक ऑपरेशंस बंद करने पड़ सकते हैं। 700 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है गाजा में एक सिंगल डे में रिसेंटली जब इजरायली स्ट्राइक्स हुई। और गाजा पट्टी के अंदर क्राइसिस बहुत ज्यादा है। एक गाजा के डॉक्टर को तो एक इमरजेंसी सर्जरी बिना किसी एनेस्थेटिया के परफॉर्म करनी पड़ी, क्योंकि एनेस्थीसिया था ही नहीं, सप्लाईज है ही नहीं। इनफैक्ट इजिप्ट से केवल 70 रिलीफ ट्रक्स ही पहुँचे हैं गाजा पट्टी के अंदर। ओवरऑल ये ओशन ऑफ नीड के बीच में बस एक ड्रॉप है, समझ गए? ये ऐसा यूएन चीफ एंटोनियो गुटेरेस साहब बोल रहे हैं। यहाँ पे ओवरऑल साढ़े छह हजार से ज्यादा लोग इजरायली स्ट्राइक्स में मर चुके हैं। Israeli prime minister Benjamin Netanyahu का बोलना है कि हम टेररिस्टों को पूरी तरीके से खत्म कर देंगे। अब गुटेरस साहब, एंटोनियो गुटेरस साहब बोल रहे हैं कि गाजा पट्टी के अंदर एपिक सफरिंग हो रही है और 2.4 मिलियन लोगों का कलेक्टिव पनिशमेंट कर रहा है यहाँ पे कौन? आपका इजराइल। देखिए बात दोस्तों यह है कि भाई 7 अक्टूबर में को जो कुछ भी हुआ, देखिए इजराइल ने 56 साल से पैलेस्टीनियंस के ऊपर अत्याचार किया, ये बोल रहे हैं गुटेरस साहब। छप्पन साल दो हज़ार उन्नीस सौ सड़सठ से लेके 2023 तक ओवरऑल अरब लोग एंट्री मारे हैं पैलेस्टीनियन लैंड्स में, उनके लैंड्स को कब्जा है, वहाँ पे ऑक्यूपेशन सेटलमेंट्स बनाए हैं। तो ऑब्वियस सी बात है हमास के मिलिटेंट्स का यहाँ पे अटैक होना था। कुछ इस प्रकार की बात एंटोनियो गुटेरस साहब ने बोल दी। अब मैं आपको बैकग्राउंड समझाता हूँ है क्या दोस्तों। शुरुआत में जब 7 अक्टूबर को इजराइल के ऊपर अटैक हुआ था हमास की तरफ से, पूरी दुनिया इजराइल के साथ खड़ी थी क्योंकि हमास ने यहाँ पे गलत किया है। अब ओवरऑल गुटेरस साहब ये बोल रहे हैं कि ठीक है, छप्पन सालों में जो कुछ भी हुआ है उसके बेसिस पे हमास को कहीं से भी ये अथॉरिटी नहीं मिलती कि वो इस प्रकार का टेरर अटैक लॉन्च करें इजराइल के अंदर। इजराइल में हजार से ज्यादा लोगों को मार दिया गया, 222 यानी ढाई सौ लोगों के लगभग को बंदी बना लिया गया। उसके बाद इजराइल ने पलट के जवाब दिया। हमास के मिलिटेंट्स को यह बात पता थी इजराइल पलट के जवाब देगा, इसलिए हमास के मिलिटेंट्स पहले ही जाके छुप गए पैलेस्टीनियन सिविलियंस के ऊपर। अब ऑब्वियस सी बात है, हमास के मिलिटेंट्स जब इजराइल के ऊपर अटैक का प्लान बना रहे होंगे, इनोसेंट पैलेस्टीनियन अरब्स को इस प्लान के बारे में नहीं पता होगा। लेकिन अब इजरायली एयर स्ट्राइक्स में जो साढ़े छह हजार लोग मरे हैं, ये ज्यादातर सिविलियंस ही हैं। ठीक है, हमास ने सोचा होगा कि ओवरऑल बाद में इंटरनेशनल प्रेशर पड़ेगा इसराइल के ऊपर, इसराइल चुप बैठ जाएगा, सीज फायर कर लेगा। अब बेंजामिन नेतन्याहू यहाँ पे सीज फायर करने को तैयार नहीं है। जब भी ओवरऑल कोई इसराइल के एक्शंस को क्रिटिसाइज करता है तो वो 7 अक्टूबर के अटैक्स को क्लेम करते हैं। जैसे Israeli foreign minister Eli Cohen ने recently secretary general Antonio Guterres को एड्रेस करते हुए बोला कि क्या तुम भूल गए हो कि 7 अक्टूबर को जो हमास ने अटैक किया था वो डेडलीस्ट सिंगल अटैक था इजरायली हिस्ट्री में। कितने सारे इजरायलीज को यहाँ पे मार दिया, 1000 से ज्यादा। तो बेसिकली एंटोनियो गुटेरेस साहब शायद यहाँ पे इनडायरेक्टली ये बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि 1000 इजरायली सिविलियन से ज्यादा को मारा हमास ने, इसके बेसिस पे पलट के इजराइल ने अटैक किया और 6000 से ज्यादा लोगों को मार चुका है, साढ़े छह हजार से ज्यादा लोगों को। तो बेसिकली अब तुम इस तरीके से अटैक करते रहोगे तो यहाँ हजारों लाखों लोग मर सकते हैं, तो अब अपने अटैक को बंद करो। और यहाँ पे शायद फ्रस्ट्रेट होकर एंटोनियो गुटेरेस ने यह भी बोल दिया कि भाई तुम एक्सपेक्ट क्या कर रहे थे इन हमास वालों से, तुम छप्पन साल से इनके इलाके में घुस रहे हो, इनके इलाकों को कब्जा रहे हो, सेटलमेंट्स बना रहे हो, और उसके बाद तुम इनसे ये एक्सपेक्ट करते हो कि ये तुम पे अटैक नहीं करेंगे, तो अटैक तुम पे होगा ही। तो इस तरीके की बात है जब एंटोनियो गुटेरेस साहब ने बोली तो जो Israeli ambassador to United Nation से गिलाद एर्दन, इन्होंने ये बोला कि तुमको भाई रिजाइन कर देना चाहिए, तुम्हारे अंदर तो अंडरस्टैंडिंग है टेररिज्म और मर्डर के लिए, तुम तो सब गड़बड़ कर रहे हो। तो ये सब चीजें यहाँ पे हो रही हैं, हालात बहुत ज्यादा खराब हैं। और वर्ल्ड लीडर्स यहाँ पे कह रहे हैं कि भैया जो भी गाजा के अंदर फाइटिंग चल रही है इसको भाई थोड़ा रोको, ठीक है ना। इजराइल सॉरी रशिया यहाँ पे ओपनली बोल रहा है कि सीज फायर होना चाहिए, ये जो लड़ाई हो रही है इस लड़ाई को बंद करो। लेटेस्ट 704 पैलेस्टीनियंस जिसमें 305 बच्चे थे, वो जो स्ट्राइक्स थी उससे मरे थे। बाइडेन मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पे पॉज के लिए बोल रहे हैं, सीज फायर के लिए नहीं बोल रहे हैं। पॉज सीज फायर से थोड़ा कम आप कह लो समय के लिए होता है, लेकिन डेफिनेटली पॉज के अंदर भी कुछ हद तक लड़ाई रुक जाती है। जैसे UN office for the coordination of humanitarian affairs है, अफेयर्स है गाजा के अंदर, वो ये बोल रहा है कि भैया क्राइसिस बढ़ती जा रही है और इस क्राइसिस को संभालना एड टीम के लिए बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं हो रहा। 200 से ज्यादा हॉस्टेजेस हमास ने पकड़ रखे हैं, हमास का बोलना हम हॉस्टेजेस छोड़ देंगे, सीज फायर कर लो, लेकिन शायद इसराइल को यहाँ पे हॉस्टेजेस से फर्क ही नहीं पड़ रहा है। इसराइल को लग रहा होगा 1000 से ज्यादा तुमने अटैक में ही मार दिए, 250 हॉस्टेजेस को और भी मार दोगे तो क्या हुआ, हम तुम्हारे कितने हजारों को मारेंगे तुमको आइडिया नहीं है। तो बेंजामिन नेतन्याहू इस समय पे बिल्कुल नहीं डर रहे और वो किसी की सुन भी नहीं रहे। रिसेंटली यूनाइटेड स्टेट्स के जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं एंटोनी ब्लिंकन साहब, इन्होंने ईरान के ऊपर इल्जाम लगाया कि ये सब कुछ गड़बड़ ईरान की वजह से हो रही है, ईरान पीछे से सपोर्ट दे रहा है हमास और हिजबुल्लाह को, उसके चक्कर में गड़बड़ हो रही है। तो ईरान के यूएन एम्बेसडर आमिर सैयद इरवानी ने बोला कि ये इल्जाम बिल्कुल गलत है, यूएस यहाँ पे ओवरऑल इसराइल के साथ अपने आप को अलाइन करके सब गड़बड़ कर रहा है, हमने यहाँ पे कुछ भी गड़बड़ नहीं की है। तो ये बड़ी पावर से एक दूसरे के ऊपर इल्जाम लगा रही हैं, ब्लेम गेमिंग कर रही हैं, दुनिया भर के लोग वॉर मॉन्गरिंग कर रहे हैं। दोस्तों इस समय पे वॉर मॉन्गरिंग बहुत हो रही है। मैं जो शॉर्ट्स भी बना रहा हूँ ना, उसके कमेंट्स में आप जाके देखो तो वो लोग जो कि गाजा पट्टी से दूर दूर तक उसके पास नहीं है, उनके ऊपर जिंदगी में कोई भी वॉर का इफेक्ट नहीं, बैठे बैठे ज्ञान देते हैं, अरे हमास सबको खत्म कर देगा, हमास ने बिल्कुल सही किया, ठीक है ना, पेलेस्टीन वाले छोड़ेंगे नहीं, अरे पेलेस्टीनियन सिविलियंस की जान जा रही है। कुछ लोग इसराइल के इतना ज्यादा सपोर्ट में है कि इसराइल सबको मार देगा, सबको खत्म कर देगा, मतलब इसराइल घुस के गाजा पट्टी के अंदर सिविलियंस को मार रहा है, इसको लोग कुछ लोग इंडिया तक में जस्टिफाई कर रहे हैं कि हाँ भाई मार दो, सही कर रहा है इसराइल। तो इतनी एक्सट्रीम थॉट प्रोसेस सही नहीं है दोस्तों। पेलेस्टीन के अंदर जो लोग एयर स्ट्राइक्स में मर रहे हैं ना, बच्चे, बूढ़े, औरतें, वो प्लानिंग नहीं कर रहे थे हमास मिलिटेंट्स के साथ 7 अक्टूबर का अटैक करने के लिए, समझ गए। एक लिमिट से ज्यादा वॉयलेंस किसी के लिए भी अच्छा नहीं होता।
इसराइल और ये जो पैलेस्टीनियन अरब्स का मुद्दा है, ये शायद हिस्ट्री का बहुत पुराना मुद्दा है जो कि अब तक एड्रेस नहीं हो पाया और आगे भी एड्रेस हो पाएगा, इसके चांसेस कम है। अभी के लिए हम इतना तो एक्सपेक्ट जरूर कर सकते हैं कि जंग रोक दो, कम से कम और लोग ना मरे। किसी को मारना आप कभी भी किसी भी सिचुएशन में जस्टिफाई नहीं कर सकते। बेसिकली दुनिया अब इसराइल से एक्सपेक्ट कर रही है कि आप सीज फायर कर लो। वजह क्या है? वजह यह है दोस्तों कि सात अक्टूबर को अगर हजार से ज्यादा इजरायली सिविलियंस मारे गए तो भाई ओवरऑल अब तक इसराइल उनके साढ़े छह हजार से ज्यादा लोगों को मार चुका है। तो बदला तुम पूरा ले चुके हो, अब क्या लाखों को मार दोगे? इसराइल बोल रहा है कि गाजा पट्टी का इन्फ्लुएंस खत्म कर देंगे। अब क्या है कि हमास के मिलिटेंट्स और टेररिस्ट जाके भैया सिविलियंस के पीछे गए हैं छुप और मर रहे हैं सिविलियंस। तो अब आप, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपके हिसाब से क्या सही है। कुछ लोगों की जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है वो इतनी ज्यादा एक्सट्रीम है, ओवरऑल धर्म को लेके इतनी ज्यादा अलाइंड है, या फिर कह लो उनके अगेंस्ट अलाइंड है कि भाई हिसाब ही गड़बड़ा जाता है, लोगों के थॉट प्रोसेस ही अपने आप में बहुत ज्यादा एक्सट्रीम और क्रूअल हो जाते हैं। नीचे कमेंट बॉक्स में मैं आपका इसके बारे में रिस्पॉन्स जानना चाहूंगा। फिर अगला, एनसीईआरटी के पैनल ने रिसेंटली सजेस्ट किया है कि सारी टेक्स्ट बुक में इंडिया की जगह भारत कर दो। तो एक हाई लेवल कमेटी बनाई गई national council for educational research और ट्रेनिंग की। इसने ओवरऑल बोला कि सोशल साइंसेस के करिकुलम को अमेंड किया जाए और जहां जहां पे इंडिया लिखा हुआ है इस करिकुलम में वहां वहां पे भारत लिख दो। अब अपोजिशन यहाँ पे बवाल मचा रहा है कि भाई तुम ये क्या कर रहे हो। तो बेसिकली जब एनसीईआरटी से पूछा गया तो एनसीईआरटी ने बोला कि अभी तो step initial stage of discussion में है, अभी कुछ भी नहीं हुआ है, हमने तो बस प्रपोज किया है, सरकार की तरफ से कोई अप्रूवल भी नहीं आया है। अपोजिशन में आम आदमी पार्टी, राष्ट्रीय जनता दल सब बीजेपी को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, बीजेपी वाला बोल रहे हैं कि सही हो रहा है। तो ये सब चीज़ें दोस्तों होती रहती हैं, आपको पता ही है। ओवरऑल नामकरण भारत वर्सेस इंडिया को लेकर वैसे तो देखा जाए संविधान में इंडिया that is Bharat लिखा हुआ है, लेकिन ऑब्वियसली बात है कहीं पे सिंबॉलिक तौर पे भी इंडिया को भारत किया जा रहा है तो अपोजिशन और एक बड़े तबके को इंडिया के अंदर प्रॉब्लम है। फिर आगे, a month after suspension India partially resumes visa services of Canadians. देखिए इंडियन इंडिया की तरफ से एक सॉफ्ट स्टांस आया है। इंडिया ने लिमिटेड बेसिस पे वीजा सर्विसेज को शुरू कर दिया एक certain category of Canadian citizens के लिए। तो भैया टूरिस्टों के लिए और ई वीजा ये सब अभी नहीं यूज किए जाएंगे, बट डेफिनेटली जो एंट्री लेवल का वीजा होता है, जो बिजनेस, मेडिकल और कॉन्फ्रेंस पर्पस का वीजा होता है, ये कैनेडियन सिटीजन्स के लिए इशू करेगा इंडिया। एंट्री लेवल का वीजा क्या होता है? तो भैया वो कैनेडियन नागरिक जो कि डिपेंडेंट है इंडियन ओरिजिन या फिर कह लो इंडियन फैमिली मेंबर्स पे, उनको इंडिया में आने का वीजा दे दिया जाएगा। क्या है भाई, त्योहार का सीजन आने वाला है, दशहरा निकल गया, दिवाली आने वाला है, बहुत सारे लोग कनाडा से इंडिया के अंदर आना चाहते हैं, उनका वीजा ही प्रोसेस नहीं हो पा रहा है। तो इस बेसिस पे लेके भारतीय सरकार ने थोड़ा सा स्टांस यहाँ पे सॉफ्टन किया है। हालांकि अभी भी ओवरऑल टूरिस्ट वीजा यहाँ पे इशू नहीं किए जा रहे।
अब बेसिकली भारत सरकार ने यहाँ कोई रीजन नहीं दी है, वजह नहीं दी है, बट मोस्ट प्रॉब्ली वजह यह बताई जा रही है कि कैनेडियन एम्बेसी और कंसुलर ऑफिसेस के पास भारतीय डिप्लोमेट्स की सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए कुछ पुख्ता इंतजामात कनाडा की तरफ से किए गए हैं, तो इसके बेसिस पे रिस्पॉन्स में इंडिया ने भी अपने स्टांस को सॉफ्टन किया है। हाँ, अब इसके अगेंस्ट में जो कंज्यूलर सर्विसेज बेंगलोर, चंडीगढ़ और आपका दिल्ली, मुंबई में चल रही थी कनाडा कंज्यूलर ऑफिसेज में, वो शुरू होंगे कि नहीं, इसके ऊपर अभी भी कोई प्रॉपर रिप्लाई नहीं है। तो बेसिकली इंडिया की तरफ से स्टांस थोड़ा यहाँ पे सॉफ्टन किया गया है, कुछ लिमिटेड कैटेगरी ऑफ कैनेडियन नागरिकों के लिए इंडियन वीजा सर्विसेज को यहाँ पे शुरू कर दिया गया। फिर अगला, Indian sorry International Solar Alliance to release report on global adoption of solar technology in November. देखिए सोलर स्टॉक टेक यहाँ पे किया जा रहा है, समझते हैं आपको। United Nations Conference of Party 15 जब पेरिस में हुई थी, उस समय पे ओवरऑल दुनिया भर के अंदर ये बातचीत हुई थी कि हाँ भाई कुछ हद तक हम अपने जो भी global green house gas emission से कम करेंगे, एक्शन लेंगे। तो ओवरऑल उस समय पे पेरिस एग्रीमेंट जो हुआ था 2015 में, उसके रिस्पेक्ट में ग्लोबल स्टॉक टेक इस साल हो रहा है दुबई में, ठीक है। तो 2015 के पेरिस एग्रीमेंट का स्टॉक टेक इस साल दुबई में हो रहा है। उसी प्रकार से 2015 में ये जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस बना था ना, इस इंटरनेशनल सोलर अलायंस ने किस हद तक एक्सेलरेट किया है global adoption of solar technology को, इसका ग्लोबल सोलर स्टॉक टेक भी होगा। तो बेसिकली यहाँ पे ग्लोबल सोलर स्टॉक टेक की बात हो रही है, इसकी रिपोर्ट मिड नवंबर में रिलीज की जाएगी, ऐसा अजय माथुर साहब ने बोला है, जो कि डायरेक्टर जनरल है इंटरनेशनल सोलर अलायंस के। 2020 में इसमें बताया जा रहा है कि 300 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट आई है सोलर एनर्जी में, 2022 में 380 बिलियन डॉलर की आई है। हालाँकि प्रॉब्लमेटिक बात यह है कि ज्यादातर सोलर एनर्जी के रिलेटेड सॉरी इंफ्रास्ट्रक्चर का जो मैन्युफैक्चरिंग हो रही है वो चाइना के अंदर हो रही है, ठीक है ना। तो इसको चेंज करने की जरूरत है, पूरी दुनिया के अंदर होने की जरूरत है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस को इंडिया और फ्रांस ने शुरू किया था, इसका हेडक्वार्टर्स भी गुरुग्राम इंडिया के अंदर है। ग्लोबल सोलर फैसिलिटी में तीन फंड्स हैं, एक पेपर गारंटी फंड है, एक इंश्योरेंस फंड है टू मिटिगेट प्रोजेक्ट रिस्क, और एक इन्वेस्टमेंट फंड है फॉर टेक्निकल असिस्टेंस। ये किस प्रकार से काम हो रहे हैं इसके ऊपर भी बातचीत हो रही है। Solar photoic volt solar photovoltaic installations as of 2022 1133 gigawatts के हुए हैं पूरी दुनिया में, जिसमें 2022 में अकेले एक सौ इक्यानवे गीगावाट हुए हैं और इसका एक चौथाई अकेला चाइना में हुआ है 350। ये मेगावाट यहाँ लिखा है बट मोस्ट प्रॉब्ली ये गीगावाट है। चाइना के बाद सबसे ज्यादा सोलर पावर सेटअप हुई यूनाइटेड स्टेट्स में 111 गीगावाट। इंडिया पाँचवें नंबर पे आता है, ठीक है ना, टॉप फाइव में।
62 गीगावाट्स पे। तो बेसिकली ओवरऑल इस ग्लोबल सोलर स्टॉक टेक में पेरिस क्लाइमेट चेंज में जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस बना था, इस सोलर अलायंस ने ग्लोबल सोलर पावर को बढ़ाने के लिए क्या किया और कैसी परफॉर्मेंस की, इसके लिए ग्लोबल सोलर स्टॉक टेक हो रहा है। तो ओवरऑल पेरिस एग्रीमेंट 2015 उसका स्टॉक टेक हो रहा है दुबई में और ये सोलर स्टॉक टेक है। इसकी रिपोर्ट मिड नवंबर में यहाँ पे जारी हो जाएगी। फिर भैया इस साल सरकार ने 22,303 करोड़ की सब्सिडी की फर्टिलाइजर्स के लिए अप्रूव। और ये जो 22,303, चलिए मैं पहले आपको बता देता हूँ दोस्तों क्रॉपिंग सीजन्स ऑफ इंडिया के बारे में। इंडिया में तीन क्रॉपिंग सीजन्स आते हैं, एक तो खरीफ का सीजन होता है, एक राबी का सीजन होता है, एक जायद का सीजन होता है। सीजन्स के नाम आप सबने सुने होंगे। खरीफ के सीजन में ओवरऑल जो सोइंग होती है क्रॉप्स की वो जून के आसपास होती है, जो क्रॉप्स की कटाई होती है हार्वेस्टिंग वो नवंबर के आसपास होती है। राबी सीजन में क्रॉप्स की सोइंग नवंबर दिसंबर के आसपास होती है और उनकी जो कटाई होती है वो मार्च अप्रैल के आसपास होती है। तो बेसिकली सर्दियों की क्रॉप्स है राबी क्रॉप्स, और इसीलिए राबी क्रॉप्स के लिए यहाँ पे 22,303 करोड़ की फॉस्फेटिक और पोटेशिक फर्टिलाइजर की सब्सिडी यहाँ पे अनाउंस की गई है। किसके द्वारा? सरकार के द्वारा। एक और चीज, राबी और खरीफ की खेती के बीच का जो समय होता है ना, मार्च से लेके जून तक का, उसमें जायद की खेती होती है जिसमें वाटरमेलन, फ्रूट्स और वेजिटेबल्स टाइप की चीजें उगाई जाती हैं। तो बेसिकली नए सब्सिडी के हिसाब से ओवरऑल जो डाई अमोनियम फॉस्फेट है, ये पुराना जो 50 किलो का बैग तेरह सौ पचास रुपए में आता है, उसके बेसिस पे ही यहाँ पे मिलेगा। तो बेसिकली यूनियन कैबिनेट ने, जिसको हेड कर रहे थे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने जो प्रपोजल है कि भाई ओवरऑल यहाँ पे 22,303 करोड़ रुपए की सब्सिडी दी जाए राबी का, इसको यहाँ पे अप्रूवल दे दिया गया। ठीक है, और ये ऑब्वियसली बात है, हर साल के खरीफ और रबी सीजन्स के समय पे इस प्रकार की सब्सिडी अनाउंस की जाती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल पोटेशिक और आप कह लो फॉस्फोरस फर्टिलाइजर्स के लिए खरीफ सीजन जो था 2023-24 का, इसके लिए कैबिनेट ने अड़तीस हजार करोड़ रुपए की सब्सिडी अनाउंस की थी और रबी के लिए 22,303 करोड़ रुपए की सब्सिडी यहाँ पे अनाउंस की। इनफैक्ट यहाँ पे 2014-15 में जो टोटल सब्सिडी जाती थी फर्टिलाइजर की वो तिहत्तर हजार करोड़ थी, जो कि अगर आप देखो तो पिछले फिस्कल ईयर तक दो लाख पचपन हजार करोड़ पे पहुँच चुकी है। ठीक है ना भाई। कैबिनेट ने अगर आप बात करो तो म्यूरेट ऑफ पोटैश की जो पर बैग रेट है वो 1700 से कम करके 1655 कर दिए। जो सिंगल सुपर फॉस्फेट है उसका रेट पाँच सौ रुपये पर बैग ही रखा हुआ है यहाँ पे। ठीक है, आगे देखा जाए तो कैबिनेट ने जो न्यूट्रिएंट बेस्ड सॉल्यूशन रेट है नाइट्रोजन का पर किलो वो 47.02 रुपीस पर केजी रखा है, फास्फोरस का बीस पॉइंट बयासी रुपये पर केजी, पोटैश का दो दशमलव अड़तीस रुपये पर केजी और सल्फर का एक दशमलव उन्यासी रुपये केजी। और ये खरीफ सीजन के लिए रेट्स ये हैं। ये स्पेसिफिक रेट्स आपको जानने जरूरी नहीं है। सब्सिडी के रेट्स रिसेंटली थोड़े कम किए गए हैं। कम इसलिए किए गए हैं क्योंकि अनुराग ठाकुर साहब का ये बोलना है कि इंटरनेशनल मार्केट में फर्टिलाइजर के रेट हल्के फुल्के कम हुए हैं, तो उससे सरकार को थोड़ा लीवे मिल गया है। तो सरकार ने थोड़ी सी सब्सिडी कम बस इसलिए कर दी है ताकि फार्मर्स को सपोर्ट रहे, थोड़ा हमारा जो ट्रेड फिस्कल डेफिसिट है वो भी मेंटेन रहे और फार्मर्स को सब्सिडी इतनी ज़रूर मिल रही है कि उनको ओवरऑल उतना ही पैसा खत्म करना पड़ेगा जितना पहले खत्म करना पड़ रहा था, उनका पैसा बढ़ाया नहीं गया ओवरऑल जो उनको अपनी जेब से देना। ठीक है भाई, आज का final article the Geno data manipulation allegations in behavioural sciences. ये क्या है भाई? यहाँ पे फोटो में आपको नजर आ रही हैं behavioural science researcher Francesca Gino, और ये फ्रांसिस्को गीनो काम कहाँ कर रही थी? तो भाई ये काम कर रही थी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर थी। अब हुआ क्या है यहाँ पे, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर है भैया, इतनी पढ़ी लिखी लेडी के ऊपर कुछ एलिगेशंस लगाए गए हैं फ्रॉड के। कुछ इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेटर्स ने एक सीरीज ऑफ आर्टिकल्स पब्लिश किए और ये बोला कि ये जो गीनो नाम के रिसर्चर है जिनकी फोटो आपके यहाँ पे दिख रही है, इनके जो चार प्रोमिनेंट पेपर्स पब्लिश हुए हैं बिहेवियरल साइंसेज में, वहां पे डाटा को मैनिपुलेट किया गया, कुछ गड़बड़ की गई है, मॉरलिटी और ऑनेस्टी के साथ ठीक तरीके से काम नहीं किया गया है। और आपको पता होना चाहिए कि इन रिसर्च प्रोफेसर्स के लिए इस प्रकार के डाटा पेपर्स का पब्लिश होना जरूरी है, क्योंकि इससे इनके इंसेंटिव्स, प्रॉफिट, प्रमोशन, पैसे, बहुत सारी चीजें जुड़ी हुई होती है। इसलिए क्या करते हैं कि कई बार ओवरऑल फील्ड्स में जल्दी जल्दी करके ये लोग पेपर छापने की कोशिश करते हैं ताकि ज्यादा पैसा बना सकें, जल्दी इनको प्रमोशन वगैरह मिल सके, जल्दी इनको ग्रांट्स मिल सके। इसलिए ओवरऑल ही जल्दी जल्दी अपने पेपर्स पब्लिश करने की कोशिश करते हैं। ये इल्जाम यहाँ पे इनके ऊपर लगाया गया। जब डॉक्टर जीनो के ऊपर ये इल्जाम लगाया तो इनकी यूनिवर्सिटी ने इनको बोला कि भाई आप एडमिनिस्ट्रेटिव लीव पे चले जाओ। डॉक्टर जीनो नाराज हो गई, उन्होंने यूनिवर्सिटी के ऊपर भी केस ठोक दिया है, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के ऊपर, और ओवरऑल नीफ नेल्सन, जो साइमंस और उरी साइमोनसन जो कि जिन्होंने इनके ऊपर इल्जाम लगाया उनके ऊपर भी ओवरऑल यहाँ पे केस ठोक दिया। तो बेसिकली इस स्कैंडल में अब जीनो ने गलत किया सही किया, इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन होगी, केस वगैरह ठुक चुका है यहाँ पे। लेकिन दोस्तों ये मिसकंडक्ट यहाँ पे हुआ क्या, मेन वजह क्या है इस पर्टिकुलर चीज की, क्या इफेक्ट्स हैं इस मिसकंडक्ट के? देखिए, आउटराइट फैब्रिकेशन, फॉल्सिफिकेशन, प्लेगियरिज्म, ये सब यहाँ पे वजह है। कई बार क्या होता है कि ओवरऑल एक बड़ा रिसर्च स्कॉलर जल्दी जल्दी अपनी पब्लिकेशंस को पब्लिश करने के लिए, ओवरऑल नाम कमाने के लिए, पैसा कमाने के लिए, ग्रांट कमाने के लिए अपने पेपर्स को पब्लिश कर देता है। और ये सब बहुत पहले से शुरू हो रखा है। 1912 में पिल्ट डाउन मैन था, एक फ्रॉडुलेंट अटेम्प्ट था, ठीक है ना, प्राइमेट और मेन के बीच में लिंक बिठाने का। तो ओवरऑल पहले भी क्या है कि साइंटिफिक मिसकंडक्ट हुए हैं, कुछ ओवरऑल ऐसी थ्योरीज को दुनिया भर में पब्लिश कर दिया जाता है, साइंटिफिक रिसर्चर्स पब्लिश कर देते हैं, जिसके बेसिस पर उनको जल्दी सक्सेस मिल जाए और उसको ठीक तरीके से वेरीफाई करते नहीं है। अब प्रॉब्लम दोस्तों ये है कि जब डॉक्टर जीनो जैसी रिसर्चर्स जो कि इतनी सीनियर है वो जब इस प्रकार की थ्योरीज को पब्लिश करती हैं तो प्रॉब्लम होती यह है कि जो ये थ्योरी पब्लिश कर रही है, इस थ्योरी के आधार पर चार और रिसर्चर्स कुछ और लिखेंगे, चार क्या चार सौ चार हजार जने कितने रिसर्चर्स कुछ लिखेंगे, उनके थ्योरी में भी कुछ एनॉमलीज आ सकती हैं, क्योंकि जो पेरेंट थ्योरी थी फ्रांसिस्को जीनो की, इसमें यहाँ पे गड़बड़ थी।
ठीक है, तो आज की डेट में जो लीडिंग कंट्रीब्यूटर्स हैं उनका मिसकंडक्ट इंसेंटिव स्ट्रक्चर को अपने फेवर में करने के लिए कहीं ना कहीं ओवरऑल इस बात पे ध्यान दिला रहा है कि पीयर रिव्यू और रेप्लिकेशन स्टडीज को हमें यहाँ पे प्रमोट करने की जरूरत है। रिसर्चर्स को जो इंसेंटिव्स मिलते हैं एडिटर्स की तरफ से, ग्रांट प्रोवाइडर्स की तरफ से, एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस की तरफ से, वो ओवरऑल इंसेंटिव्स रिसर्चर्स को पीयर रिव्यूज के लिए भी मिले, रेप्लिकेशन स्टडीज के लिए भी मिले। तो इससे होगा क्या कि किसी एक बड़े स्कॉलर ने अगर कुछ छापा है तो उस छापी हुई चीज को पढ़ने का, उसको रिव्यू करने का, उसको एसेस करने का इंसेंटिव रहेगा। अब तक क्या है कि कोई चीज छपती है उसका तो इंसेंटिव होता है, लेकिन उस छापी हुई चीजों को रिव्यू करने का प्रॉपर इंसेंटिव नहीं होता है। ये इंसेंटिव यहाँ पे लाने की जरूरत है, क्योंकि अगर आप क्वांटिटी पे जाओगे तो आपके ऊपर अगर ये प्रेशर रहेगा कि आपने कितने रिसर्च पेपर को पब्लिश किया है, तब उस केस में ओवरऑल आप जल्दी करने पे आ जाओगे चीजों को, और जल्दी करने में कभी-कभी एफिशिएंसी कॉम्प्रोमाइज हो जाती है। तो भैया जो मिसकंडक्ट है ना ओपन साइंस फ्रेमवर्क में, ये हटाने की जरूरत है, तब जाके आप साइंटिफिक इंटीग्रिटी लेके आ पाओगे। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, प्री रजिस्ट्रेशन जैसी चीज लेके आ सकते हो, जिसमें स्टडी की हाइपोथेसिस क्या है, मेथड्स क्या है, एनालिसिस क्या है, स्टडी को कंडक्ट करने से पहले देखा जाए, उसके रिजल्ट्स को प्रॉपर तरीके से बीच-बीच में भी शेयर किया जाए, उसके ऊपर प्रॉपर पीयर रिव्यूज कंडक्ट करवाए जाए। इन पीयर रिव्यूज का भी जो आप कह लो इंसेंटिव है वो पीयर रिव्यू करने वालों को मिलना चाहिए, रेप्लिकेशन स्टडी करने वालों को मिलना चाहिए। ठीक है भाई, उसके साथ साथ देखो दोस्तों, तो ये जो ओएसएफ है, ओपन साइंस फ्रेमवर्क, इसके अंदर एक और चीज चालू की गई, SCORE, systematic systematizing confidence in open research and evidence. तो बेसिकली ये जो प्रोडक्ट है वो रिसर्च को और क्रेडिबल बनाने की कोशिश करता है on the basis of automated tools. ये ऑटोमेटेड टूल्स रैपिड, स्केलेबल और एक्यूरेट कॉन्फिडेंस के साथ बता सकेंगे कि हाँ भाई जो भी स्टडी छापी गई है वो किस हद तक सही है, किस हद तक गलत है, और इससे हम बड़े स्केल पे साइंटिस्ट की क्रेडिबिलिटी को भी एसेस कर सकते हैं। तो ये बातें ओवरऑल यहाँ पे बताई जा रही है। तो साइंटिस्ट से यहाँ पे गलती हुई है, ऑब्वियस सी बात है, अभी तो फ्रांसिस्को जीनो को रिस्पॉन्सिबल माना जा रहा है, हालाँकि केस तो इन्होंने ठोक दिया है, लेकिन इतनी बड़ी साइंटिस्ट अगर डाटा का मैनिपुलेशन करके अगर कुछ गड़बड़ जर्नल छाप देती हैं और उस जर्नल को बाकी लोग बाद में इस्तेमाल करते हैं तो चीज़ें, अब क्या है कि पहले भी जिन्होंने बहुत सारे जर्नल छाप रखे हैं, तो जो बाकी इनके को ऑथर्स थे वो यहाँ पे सेपरेट कर रहे हैं गुड और बैड जर्नल्स को, ताकि हर जर्नल में जिसमें जीनो इन्वॉल्व है उसको गड़बड़ बोल दिया जाए, ऐसा ना हो, क्योंकि फिर बाकी स्कॉलर्स का भी जो काम है वो यहाँ पे अफेक्ट हो जाएगा। तो ये सारी बातें ओवरऑल यहाँ बताई जा रही है। So thank you for watching friends, I hope कुछ ना कुछ यूजफुल आपको इस वीडियो में सीखने को मिला हो। मेंटरशिप कोर्स को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, काफी कुछ आपको उससे जानने को मिलेगा। अपना ध्यान रखिए दोस्तों, पढ़ते लिखते रहिए। Have a great day.